नमस्कार, Sunnice News में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार ने प्रदेश की बेटियों के लिए एक बड़ी घोषणा की है, जिसके तहत मृतक आश्रित कोटे यानी अनुकंपा के आधार पर विवाहित बेटियां भी सरकारी नौकरी की हकदार होंगी। बुधवार को कैबिनेट बाई सर्कुलेशन को योगी आदित्यनाथ ने मंजूरी दे दी। इसके बाद सरकारी विभागों में अनुकंपा के आधार पर विवाहित बेटियों को भी नौकरी मिलने का रास्ता साफ हो गया है। पहले प्रदेश में मृतक आश्रित कोटे के तहत अनुकंपा के आधार पर विवाहित या अविवाहित बेटों के अलावा अविवाहित बेटियों को भी नौकरी देने की व्यवस्था थी। इस वजह से कई परिवारों को मुश्किल झेलनी पड़ती थी। ऐसे कई मामले कोर्ट पहुंचे और विवाहित बेटियों को भी नौकरी देने की मांग की गई। इस मामले पर संज्ञान लेते हुए सीएम योगी आदित्यनाथ ने पुरानी व्यवस्था में संशोधन कर दिया। अब विवाहित बेटियों को भी नौकरी मिल सकेगी। बुधवार को योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में कई और बड़े फैसले किए गए। यूपी में मेडिकल साइंस यूनिवर्सिटी, सैफई और इटावा में 500 बेड के सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल के निर्माण की परियोजना की पुनरीक्षित लागत को भी योगी आदित्यनाथ ने मंजूरी दे दी। इसके अलावा पात्र गृहस्थी और अंत्योदय कार्ड धारकों को 2 मार्च 2022 तक निःशुल्क देने की योजना को भी मंजूरी मिल गई है, जिसमें राशन में गेहूं और चावल के अलावा 1 किलो चना, 1 लीटर खाद्य तेल और 1 किलो आयोडाइज्ड नमक भी दिया जाएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आगे और जानकारी के लिए देखते रहिए आप Sunnice News.